श्री शिवाय नमस्तुभ्यम फ्रेंड्स। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। और अभी टाइम हो रहा था साढ़े चार, मॉर्निंग का टाइम हो रहा था और मैं उठ गई थी। और ये देखिए अपने हस्बैंड के लिए बना रही हूँ मैं यहाँ पर टिफ़िन। तो टिफ़िन में देखिए मैं यहाँ पर पालक की पूड़ी बना रही हूँ और चटनी, और पहले उनके लिए यहाँ पर मैं बना करके दे दूँगी। उसके बाद फिर बच्चे भी जाएंगे, बच्चे जाते हैं नौ बजे, बट मैं अभी बना रही हूँ तो साथ साथ उनके लिए भी बना दूँगी और टिफ़िन बना करके रख दूँगी। और मैं आपको बता दूं कि मैं ऐसे ही मतलब कि मोबाइल में देख रही थी, तो ऐसे ही मतलब कि इससे पहले मैंने पटवारी का एग्ज़ाम दिया था, तो उसके लिए मैंने विनर्स ऐप से मैंने स्टडी की थी, तो इसलिए मैं उसके वीडियो देखती थी। इसलिए अचानक से मेरे सामने विनर्स ऐप का मतलब वीडियो आ गया, जहां पर जिसमें लिखा हुआ था कि महिला मध्य प्रदेश महिला पर्यवेक्षक की वैकेंसी आ गई है। तो मैंने देखा और बस मेरा मन एक बार फिर से किया कि चलो एक बार फिर से हम स्टडी करते हैं, शायद भगवान की कृपा हो जाए और हमारी मेहनत रंग ला जाए और शायद मुझे पोस्ट मिल जाए। अभी मैं शायद लगा रही हूँ क्योंकि मैंने इसके पहले भी इतने सारे एग्ज़ाम्स दिए हैं और किसी को मैंने क्लियर नहीं कर पाया, बट इस बार सोच रही हूँ कि इस बार करना ही है। अपने आप से मैंने प्रॉमिस किया है कि मुझे हार्ड वर्क करना है और पढ़ना है और मुझे सब कुछ मैनेज भी करेगा करना पड़ेगा, क्योंकि दो दो बच्चे हैं, उनको स्कूल भेजना। और फिर अगर आप थर्टी प्लस हैं और मैरिज हैं, ऊपर से बच्चे हैं, आप मदर हैं, Housewife हैं, तो फिर आपके लिए तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है। बट कुछ भी कठिन नहीं होता और नामुमकिन तो कुछ भी नहीं होता। तो हम हिम्मत हमें ऐसी रखनी है कि जो हमारे हालात हैं वो भी हार जाएं। बस इस बार इसी motivation के साथ मैं यहाँ पर स्टडी करने वाली हूँ। और मैंने सोचा है कि अपन, अपनी मैं ये जो मेरी स्टडी जर्नी रहेगी मैं ये आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, क्योंकि मैं अपने हर सुख दुख और जो भी है जो हम मेरी लाइफ में चलता है आपके साथ शेयर करती हूँ। तो मैंने सोचा कि इसको भी मैं शेयर करूँगी, देखते हैं क्या होता है। बस हिम्मत और लगन के साथ लग जाना है। तो मैं बता दूं कि इससे पहले तो मैंने मतलब कि अभी जैसे कि उसका एग्ज़ाम मेरा अप्रैल में हुआ था, अप्रैल 2023 में मेरा पटवारी का एग्ज़ाम हुआ था। उसके बाद से मैंने स्टडी छोड़ दी थी, मतलब मैं बहुत ही निराश हुई थी, मेरे नंबर जो आए थे उससे मैं बहुत निराश हुई थी। और मैंने सोचा था कि अब मुझे करनी ही नहीं है, मतलब कि गवर्नमेंट जॉब करनी ही नहीं है। तो इस वजह से मैंने स्टडी को स्टॉप लगा दिया था। बट मैं अपनी सारी बुक्स वगैरह और जो मैंने जब उस समय परचेस की थी मैथ्स वगैरह, रीजनिंग वगैरह की, जनरल नॉलेज की, वो सब मैंने रख रखी है। और फिर से अब मैं सोच रही हूँ कि पढ़ूँ, बट इस बार मैंने सोचा है कि ऑनलाइन मैं बैच ले लूँगी विनर्स ऐप का। अभी तो मैंने परचेस नहीं किया है, बट जैसे मैं परचेस करती हूँ आप लोगों को ज़रूर बताऊँगी। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने अपने हस्बैंड को दे दिया था टिफ़िन, और बच्चों की भी मैं यहाँ पर टिफ़िन लगा करके रख दूँगी ताकि मतलब कि जब बच्चे उठें तो बस उनको टिफ़िन रेडी करके और टिफ़िन दे करके स्कूल छोड़ आऊँगी। तो बस यही मैंने सोचा है, देखते हैं क्या होता है। तो अभी तो मैं अभी से मतलब अभी स्टार्ट करूँगी। अभी जैसा कि नोटिफिकेशन नहीं आया है, नोटिफिकेशन आने वाला है, तो मे भी हमारे पास कुछ टाइम है। और इससे पहले मैंने 2017 में दिया था इसका एग्ज़ाम, तो मेरे मतलब ठीक ठाक नंबर आए थे। तब मेरी मैरिज नहीं हुई थी और मतलब तब मैंने ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसको नहीं दिया था, क्योंकि तब मैं एमपीपीएससी का एग्ज़ाम दे रही थी, तो मैं उसकी तैयारी कर रही थी। इसके जो सब्जेक्ट हैं जैसे ये न्यूट् पोषण और स्वास्थ्य वाला, तो ये थोड़े अलग होते हैं, मतलब मतलब थोड़ा डीप हमें पढ़ना पड़ता है इसके बारे में, तो इस वजह से मैंने इसको ज़्यादा ध्यान नहीं दिया था। और फिर मतलब मतलब कि मेरे मार्क्स ज़्यादा नहीं आए थे तो नहीं हो पाया था। बट इस बार आई है वैकेंसी, मतलब 2017 के बाद अभी 2024 में आई है ये वैकेंसी, तो मैंने सोचा है कि इस बार तो दूंगी ही पूरी लगन से। अब देखते हैं क्या होता है। अभी एग्ज़ाम का तो फिक्स नहीं है कि कब होगा, तो मे बी हमें फोर से फाइव मंथ का टाइम मिल जाए प्रिपरेशन के लिए। तो बस मैंने यही सोचा है कि इतना टाइम अगर मिल जाता है तो मैं अपना पूरा दूंगी और देखते हैं क्या होता है। तो बस यहाँ पर मतलब कि छः बजे मैं टिफ़िन बना करके बच्चों का, हस्बैंड तो चले भी गए हैं, वो साढ़े पाँच बजे चले जाते हैं, और बच्चों का भी मैंने रख दिया है। और फिर मैंने थोड़ा सा योगा किया और चाय और थोड़ा सा गर्म पानी पिया और बस यहाँ पर मैं बैठ गई थी। तो यहाँ पर मेरे पास अभी एक एक मैंने नोट्स बनाई है, अभी दो तीन पेज ही मैंने यहाँ पर मैंने राइट किया है और मेरे पास कोई भी बुक नहीं है, अभी मैंने बुक परचेस नहीं किया है। देखती हूँ आगे क्या होता है, बुक परचेस करती हूँ कि नहीं, आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैंने इसी ऑनलाइन क्लास ही इसमें एक दो तीन अटेंड की हैं, उसी से मैंने कुछ यहाँ पर नोट डाउन किया है। तो पहले सोचा कि बैठ करके मैं पहले रिवाइज़ कर लेती हूँ, जो मैंने पहले यहाँ पर पढ़ा हुआ है उसको मैं रिवाइज़ कर लेती हूँ और फिर उसके बाद मैं यहाँ पर पढ़ूँगी। जैसा कि अभी ऑनलाइन बहुत सारी आपको यूट्यूब में क्लासेस मिल जाएंगी। इस समय ऐसा नहीं है कि आपके पास बुक्स हैं तो ही आप बैठ करके पढ़ाई करें, ऑनलाइन भी आप बहुत कुछ पढ़ सकती हैं। और मैं जैसा कि पटवारी एग्ज़ाम से ही विनर्स ऐप को फॉलो कर रही हूँ, आप किस ऐप से पढ़ती हैं वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक डिसाइड नहीं किया है और आप भी इससे पहले आपने एग्ज़ाम दिया है तो डेफिनेटली आप इस एग्ज़ाम को दीजिए और थोड़ी स्टडी अपनी चालू कर दीजिए। और मेरी तरह ही ऐसा नहीं है कि आप मुझसे कमज़ोर हैं, ऐसा नहीं है, मुझे भी मेरे पास जिस तरह से मैं हूँ उस तरह से आप भी हैं। तो अगर आप भी स्टडी करना चाहती हैं तो हिम्मत के साथ आगे बढ़िए और ये एग्ज़ाम दीजिए, क्योंकि इसमें कंपटीशन तो होने ही वाला है, वो तो हर फील्ड में होता है। बट एक ये मतलब पॉजिटिव है कि इसमें ये वैकेंसी सिर्फ वुमेंस के लिए है। तो चलो हमारा जो जो मेंस हैं, मेन मेंस लोग हैं, आदमी लोग हैं, वो तो पहले ही निकल गए। तो मतलब कि हम लोग हैं जो एग्ज़ाम ये दे सकते हैं, तो यहाँ पर हम लोग स्टडी करते हैं। और मतलब कि हमें पहले से तो निराश नहीं होना चाहिए, हमें पढ़ना चाहिए। और जैसा कि अगर आपने स्टडी की है और आपने इससे पहले और एग्ज़ाम्स की तैयारी की है, तो मैं आपको बता दूं कि ऐसा आप लोगों के साथ भी डेफिनेटली होता होगा कि कभी ना कभी जैसे आप किसी की वीडियो देखते हैं, किसी का सिलेक्शन हो गया या किसी के बारे में सुनते हैं उसका सिलेक्शन हो गया, और तो हमारा मन ना इतना दुखी हो जाता है, इतना उदास हो जाता है। हम भले अपनी लाइफ में बिजी होते हैं, खुश होते हैं अपने घर और बच्चों का ध्यान रखने में और सब चीज़ में, और लेकिन तो भी मन में अंदर कहीं ना कहीं एक खालीपन सा होता है कि हम कुछ नहीं कर पाए, हम हमें भी कुछ करना था। मतलब अब मैं आपको किस तरह से यहाँ पर एक्सप्रेस करूँ, क्योंकि मुझे इतना अंदर से गिल्टी फील होता है, एक तरह से ये कह सकते हैं कि हम नहीं कर पाए, हम मतलब कोई भी जॉब नहीं ले पाए। तो आ, मतलब कि हमारी इस उदासी को दूर करने का एक ही उपाय है कि हम उठें, जागें और तब तक चलें जब तक हमें मंजिल ना मिल जाए, और अपनी स्टडी को मतलब कि करें और ये ना सोचें कि अब अब हमारी एज हो गई, अब हम नहीं कर सकते हैं। ऐसा तो हमें कभी सोचना ही नहीं चाहिए। जब भी आपको हिम्मत लगे तो आप हिम्मत करके और लग जाएं। और ऐसा नहीं है कि हमें कुछ नहीं आता है, हम क्योंकि इससे पहले हमने मतलब तैयारी कर चुकी कर चुकी हैं, तो हमें कुछ ना कुछ नॉलेज तो होता ही है और वो नॉलेज हमारे बहुत काम आता है। मतलब ऐसा होता है कि हमारे माइंड में वह कहीं नॉलेज फीड होता है, बस हमें उसके ऊपर से धूल हटानी होती है और थोड़ी सी मेहनत करनी होती है और कुछ नई चीज़ों को भी फीड करना होता है। तो मतलब कि ऐसा है कि हम कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हम कुछ कर नहीं सकते हैं। तो चलिए उठिए और आप लोग भी लग जाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कौन-कौन है जो यहाँ पर महिला पर्यवेक्षक की तैयारी कर रहा है और कैसे कर रहा है। मैंने तो सोचा है मैं जैसे जैसे करूँगी आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। और ये तो मतलब कि पक्की बात है कि हमारे सामने बहुत सारी परेशानियां भी आने वाली हैं, क्योंकि हमारे लिए आसान नहीं होता। जितना कि मैरिज के पहले हमारे लिए आसान होता है हर चीज़, वो नहीं होता है। जैसे कि हमें उतना प्रॉपर टाइम नहीं मिल पाएगा, हमें घर का काम भी करना है, खाना भी बनाना है और फिर हमें स्टडी के लिए भी टाइम निकालना है। बट हाँ, अगर हम रेगुलर रहेंगे, कॉन्स्टेंटली हम पढ़ते रहेंगे, तो अगर हम चार से पाँच घंटे भी निकाल लेते हैं पढ़ने के लिए तो बहुत है। वैसे चार घंटे भी निकालना हमारे लिए थोड़ा मुश्किल होता है, बट धीरे धीरे हम कोशिश करेंगे तो हम क्यों नहीं निकाल लेंगे। तो बस आपने आपको मेरे जो ब्लॉग हैं अब ऐसे ही मिलने वाले हैं, तो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप कोई मुझे सजेशन देना चाहते हैं तो ज़रूर दीजिए कमेंट बॉक्स में। तो और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के आपको वीडियो मिलते रहेंगे। शायद आपको भी कुछ motivation मिले, आप भी कुछ करने के लिए खड़े हो जाएं और कुछ सीखने को मिले मेरे वीडियो से। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, और मेरे वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care friends, thanks for watching.